माँ सरस्वती को प्रणाम करता हूँ, लक्ष्मी वल्लभ भगवान पार्श्वनाथ का स्मरण करता हूँ, उपस्थित सभी को प्रणाम करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय binaca जी, ramesh borana साहब, आपने हम कवियों के सम्मान में वो सब कह दिया जो हमने ही आपको लिख के दिया था। बहुत अच्छा लगा कि हमारी बात आप तक पहुंच रही है। मैं माइका लाल आपसे भी प्रार्थना करता हूं, किधर बैठे हो? सामने? हाँ, एक तो आपसे गुजारिश है कि इस माइक का सिस्टम थोड़ा हमारे हिसाब से सेट कर दो, इसका इको बिल्कुल बंद कर दो, जीरो। सभी ओरिजिनल कवि आए हैं, इनकी ओरिजिनल आवाज आनी चाहिए। जब जिसको जरूरत पड़ेगी वो इको करवा लेगा, है ना। एक को बिल्कुल अपना, इसका बेस थोड़ा सा कम करो। हेलो, यस, थोड़ा और कम। अरे बेबी को बेस पसंद है, बेबे को नहीं है। हेलो, यस, इसकी ट्रिपल थोड़ी सी बढ़ाओ, यस, थोड़ी और बढ़ाओ। जो मॉनिटर स्टेज को साउंड दे रहे हैं उनको थोड़ा सा लाउड कर दो। हेलो, यस, थोड़ा और लाउड। ये इतनी बातें मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि तुम्हें पता चल जाए मैं भी पहले माइक वाला ही था। वेरी गुड। अब इस माइक को पहले जैसा ही कर दो। देखो, आनंद के सरोकारों को हमें इकट्ठा करना पड़ेगा, जुटाना पड़ेगा, मस्ती के मूड में आना पड़ेगा, फॉर्मेलिटीज से बाहर निकलना पड़ेगा, नैसर्गिक होना पड़ेगा, प्राकृतिक होना पड़ेगा, तब जाकर के आनंद के असली अद्भुत जो आकर्षण है उसके आसपास हम पहुंच पाएंगे, उसके एहसास में प्रवेश कर पाएंगे। बहुत ही अच्छा और आनंददायक कवि सम्मेलन यहाँ प्रारंभ होने जा रहा है। मैं लुंकड़ परिवार को बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ, बधाइयाँ देता हूँ और परमात्मा से प्रार्थना करता हूँ कि उनका सामर्थ्य दिन दूना और रात चौगुना करे, ताकि वो हजारों लाखों करोड़ों लोगों के चेहरे पर आनंद की रेखाएं प्रकट करने के ऐसे सौभाग्य के क्षण प्राप्त करते रहें। आपकी तालियों की गड़गड़ाहट उन्हें शुभकामनाएं और बधाई के स्वरूप उन तक पहुंचनी चाहिए। आदरणीय रमेश जी शाह साहब यहाँ उपस्थित हैं। मैं इनको और आपके पूरे परिवार को बहुत बहुत प्रणाम करते हुए इस कवि सम्मेलन को प्रारंभ करने की महाशक्तियों से प्रार्थना करते हुए इजाजत चाहता हूँ। एक चीज जो यहाँ छूट गई, मैं उसके लिए भी आपसे, अ, प्रार्थना करना चाहूँगा। बहुत ही अच्छा कवि सम्मेलन की पृष्ठभूमि का संचालन उस वक्त माना जाता है। मैं जो संचालन कर रहा हूँ ये कोई महत्वपूर्ण नहीं है। संचालन उस वक्त होता है जब सामने एक भी श्रोता कुर्सी पर बैठा हुआ नहीं और माइक पर बोलना पड़े। उस परिस्थिति में हमारी बहन आदरणीय binaca, binaca जी ने जो यहाँ पर परिश्रम किया है, मैं चाहता हूं पूरा सदन जोरदार तालियों से आदरणीय binaca जी का इस मुकाम पर अभिनंदन कर दें, क्योंकि हमें तो हजारों लोग मिल गए, वो जब यहाँ पर पढ़ रही थी तब कोई भी नहीं था। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और न केवल अच्छा है तो मैंने मजाक में कह दिया कि इन्होंने वही बोला जो हमने आपको लिख के दिया था, ऐसा नहीं है। दरअसल हमको तो लिखना ही नहीं आता है।
हाँ, हम तो बोल देते हैं, लेकिन इन्होंने जिस सुमधुर आवाज में हमारा परिचय करवाया, बहुत ही मीठी मधुर आवाज, मैं तो इतना मीठा गा भी नहीं सकता, बल्कि इसी अयोग्यता की वजह से मेरी शादी हुई थी। लड़की देखने गए तो मेरे पिताजी ने कहा हमारा लड़का बहुत ऊंचा गाता है, तो मेरी होने वाली सास बोली जोड़ी बहुत अच्छी रहेगी, हमारी लड़की भी ऊंचा ही सुनती है। यानी चारों तरफ ठहाके बिखरे पड़े हुए घटनाओं में, दृश्यों में, संवादों में आपकी दृष्टि नहीं जाती, कवि की जाती है तो आपके लिए आनंद लेकर के आता है। पधारिए, महात्मा गांधी के तीनों प्रेम शिष्य यहाँ पर पधार रहे हैं, उनका भी स्वागत है। आइए, धीरे धीरे करके सब लोग आते जा रहे। देखो, प्रेम तो बुजुर्गों के जमाने में होता था, नजरें उठी, मिली, झुकी, प्यार की रात हो गई, मौन का मौन रह गया और बात की बात हो गई। हाँ, अब मोहब्बत में ऐसी पवित्रता बची कहां? खत्म हो गया महबूब की गलियों में घूमने का चलन, अब तो बस उसकी फेसबुक प्रोफाइल पर घूम के आ जाते हैं। इतनी सी मोहब्बत की यात्रा बची हुई है। ये जो प्रेम प्यार के पंपाड़े पर ये जो नौजवान छोरे उछल रहे हैं ना, मैं इनसे कहता हूं दोस्तों, प्रेम वो नहीं है जो फिल्मों में नायक नायिकाओं के लिपटने चिपटने को बताया जाता है। अरे प्रेम वो है जब रात 11 बजे तुम्हारी मां हाथ में दूध का गिलास लेकर आए और माथे पर हाथ फिराते हुए कहे, सो जा बेटा, अब कल पढ़ लेना। प्यार वो है जब आप ट्यूशन से घर आने में लेट हो जाओ तो आपके पिताजी आपसे कहे कि बेटा फोन कर देता तो मैं स्कूटर लेके तुझे लेने आ जाता। प्यार वो है जब इतराती हुई आपकी बहन आपसे ये कहे, देखती हूं मेरी शादी के बाद तुम्हारा काम कौन करता है। प्यार वो है जब मुस्कुराते हुए आपकी भाभी आपसे कहे, ओए छोरे, छोरी पटी की नहीं पटी। प्यार वो है जब आप निराश हो तो आपका बड़ा भाई आपसे आकर के कहे, चल नौटंकी घूमने चलते हैं। प्यार वो है जब आपके दोस्त लोग आपको फोन करके कहे, ओए कमीने, जिंदा है कि मर गया। ये फिल्मों में नायक नायिकाओं का लिपटना चिपटना मोहब्बत नहीं है। मेरा मानना है कि पांव भिगोए बिना आप समंदर पार कर सकते हो, पर आंखों को भिगोए बिना मोहब्बत संभव नहीं है। कुछ समय पहले वो चीन के राष्ट्राध्यक्ष अपने हिंदुस्तान आए, भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी ने उनसे हाथ मिलाया और जोर जोर से हिलाने लगे, तो पीए ने इशारा किया, सर धीरे, चाइनीज है।
विसंगतियों के ठहाके हैं। कुछ समय पहले संयुक्त राष्ट्र संघ में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने आतंकवाद के खिलाफ भाषण दिया। पाकिस्तान का प्रधानमंत्री आतंकवाद के खिलाफ भाषण दे, ऐसा लगता सनी लियोन करवा चौथ की कथा सुना रही हो। जिधर देखो उधर ठहाके, नजर दौड़ाने की जरूरत है सर। कवि जब घटनाओं को उच्छृंखलता से देखता है आपके चेहरे पर मुस्कान लेकर के आता है। कवि जब घटनाओं को गंभीरता से देखता है आपके मानस पटल को चेतना पर ले जाकर के छोड़ देता है। संसार में सारा खेल, सृष्टि में सारा खेल दृष्टि का है। हम घटनाओं को देखते किस नजरिए से हैं। मंदोदरी ने कहा रावण से, तुम सीता का अपहरण कर लाए, वो तुम्हारी बनने को तैयार नहीं है। तुम इतने बड़े मायावी हो तो राम का रूप धारण करके सीता के सामने क्यों नहीं चले जाते जिससे वो स्वयं तुम्हारी हो जाए। तो रावण ने कहा, मैं बेशक बड़ा मायावी हूं, अरे मैं राम का रूप धर तो सकता हूं, पर मैं जब जब भी राम का रूप धारण करता हूं हर पराई औरत मुझे मां और बहन नजर आने लगती है। मैं देवलोकगामी स्वर्गीय सुमेर साहब को भी यहां पर स्मरण करूंगा। और ऐसा जो समारोह यहाँ पर हो रहा है वो चिंतन की पवित्रता से ही होता है, इसीलिए यहाँ पर हो रहा है। कितना बढ़िया प्रेम प्यार के गीत उन्होंने सुना है। मैंने तो आपको पहले ही कहा ना कि मैं तो ये प्रेम प्यार के पंपाड़े ज़्यादा सहन भी नहीं करता, लेकिन क्या होता है, संपूर्ण संवेदनाओं के सफर का नाम मनुष्य जीवन है। हम दैनिक जीवन में लगातार हंस नहीं सकते, लगातार रो नहीं सकते, लगातार प्रेम नहीं कर सकते, लगातार क्रोध नहीं कर सकते। यानी संपूर्ण संवेदनाओं को जीना पड़ता है। और संपूर्ण संवेदनाओं की जो झांकी है एक रात में अगर कहीं देखने को मिलती है तो सिर्फ कवि सम्मेलन के मंच पर देखने को मिलती है। वरना मेरी गारंटी है रात को 12-1 बजे सर्दी के महीने में सारी राजनीतिक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्षों को भी ला करके यहां बिठा दो ना तो लोग घर से आ जाएं, इसकी कोई गारंटी नहीं है। पर आप सब लोग यहां लुंकड़ परिवार के बुलावे पर आए हैं, खाना घर से खा के आए, तेल गांठ का जला के आए। हाँ, यहां भी होगा प्रसाद होगा, यहां भगवान का प्रसाद, यहां खाना नहीं, यहां प्रसाद है। लेकिन बात मेरी कहने का मतलब यह था कि ऐसा कुछ है कवि सम्मेलन में आज भी जो दुनिया की किसी दूसरी विधा में देखने को आपको नहीं मिलेगा। साहित्य की कई विधाएं हैं, रिपोर्ताज है, निबंध है, कहानी है, रेखाचित्र है, लेकिन ये तमाम विधाएं जब कविता की कुर्सी के सामने से निकलती है तो उसको सलाम करते हुए निकलती है, क्योंकि वेद की ऋचाओं से लेकर बुद्धि प्रकाश की तुतलाहट तक जो कुछ नजर आता है वो सब ब्रह्मांड में कवितामय नजर आता है। कविता के बाहर इस धरती पर कुछ भी नहीं है दोस्तों। तब मैं इस मुकाम पर जिस कवि को, जिस शख्सियत को बुलाना चाहता हूं वो प्रेम के पुजारी हैं। आप कहां जा रहे हैं सर?
अच्छा, वापस आने जा रहे हैं, गजब के जा रहे हैं, हमारे मेहमान हैं। नहीं, मैं हास प्रयास करता रहता हूँ, मेरे लिए सभी महत्वपूर्ण व्यक्ति यहाँ पर जितने लोग बैठे हैं, जो यहाँ नहीं आए हैं वो भी महत्वपूर्ण है। मेरे तो संसार में सभी चीज़ों का महत्वपूर्ण मानता हूँ, बस प्रेम प्यार के पंपाड़ों को गंभीरता से नहीं लेता। क्या सुना रही थी वो प्रेम प्यार के? अरे भाई देखो, शास्त्र कहते हैं, शाह साहब मैं जो भी कहूंगा अच्छा ही कहूंगा। शास्त्र कहते हैं मंदुरम चेत तुरंगाणाम माला नमी वदंतिनाम पुंसाम मंत्र इवाही नाम बंधनम वामलोचना। ऐसे हंस रहे जैसे इनको आ ही रहा है समझ में। हमारे यहाँ सब ज्ञानी है देश में, कोई खुद को मूर्ख बताना नहीं चाहता। अब अर्थ सुनोगे आप रोमांचित हो जाओगे। विष्णु जी भाई साहब मजा लेना आप। मंदुरम चेत तुरंगाणाम माला नमी वदंतनाम पुंसाम मंत्र इवाही नाम बंधनम वामलोचना। अर्थात जिस तरह घोड़ों को बांधने के लिए अस्तबल, हाथियों को बांधने के लिए खंबा, सांप को बांधने के लिए मंत्र बंधन का कारण है, उसी प्रकार ये स्त्रियां पुरुषों के लिए बंधन का कारण है। आप रसमय अनुभव आनंद लेते जा रहे हो, लेकिन इसका ठीक जवाब देना चाहिए। अभी तक रात भर में प्रेम प्यार का सटीक प्रबंधन करके, क्योंकि जो डॉक्टर है वही बताएगा कि प्रेम प्यार के जो डॉक्टर है, वैसे भी डॉक्टर हैं, प्रेम प्यार के भी डॉक्टर हैं। डॉक्टर विष्णु सक्सेना गजब के डॉक्टर है। हाँ, अभी कुछ दिन पहले टेंशन में थे ये। मैंने कहा भाई साहब टेंशन में कैसे? बोले यार मेरा एक पेशेंट ठीक हो गया। मैंने कहा ये तो खुशी की बात है। बोला बात तो ठीक है यार, पर मुझे पता नहीं चल रहा कि मेरी कौन सी दवाई से ठीक हुआ। हमारे शरीर तो ये डॉक्टर लोग प्रयोग करने के काम ले रहे हैं। हाँ, डॉक्टरों की दुनिया बड़ी अद्भुत है भाई साहब। वो सारी बातें हैं, पर एक बार जो डॉक्टर साहब थे जिंदगी में, उन्होंने पहली बार ऑपरेशन किया, पेशेंट मर गया। तो डॉक्टर साहब ने भगवान की तस्वीर के हाथ जोड़ते हुए कहा, हे प्रभु मेरी तरफ से ये पहली भेंट स्वीकार करें। <laughs> लेकिन जिंदगी जीना और जिंदगी देना जिसकी कविताओं का लक्षण है, वो डॉक्टर विष्णु सक्सेना आज के समारोह के अध्यक्ष हैं। प्रेम की सटीक प्रस्तुति जिनकी कविताओं में आती है, इस मुकाम पर यह कहा जा सकता है। अब सुना आना देहलवी और हमारी पद्मनी विष्णु सक्सेना इन नौजवान लड़कों की तरफ से क्या कहना चाहते हैं कि ये अपना ही मधुवंत कलेजा था।
हाँ, ये अपना ही मधुवंत कलेजा था जो कुटिया में भी सत्य सहेजा था। प्यासे मरुधर में जो तुम्हें मिला होगा वो मेघदूत हमने ही भेजा था। कवि सम्मेलन का आनंद आ रहा है? मुझे भी बहुत आ रहा है। अब और ज्यादा आनंद लेना है तो आप सब मंच के सामने नजदीक की तरफ आ जाओ। हाँ हाँ, आगे आ जाओ, आ जाओ, नो प्रॉब्लम। कवि सम्मेलन को एक त्योहार में तब्दील करना चाहते हैं और कैमरा पर्सन से भी मेरी प्रार्थना भी अब कैमरा जो है ना ऑडियंस की तरफ कर दिया जाए। ऑडियंस से भी मेरी प्रार्थना कि बिल्कुल नजदीक आ जाओ, मैं भी आपको हो ना, क्योंकि अब टीवी पर दिखने के लिए मैं कविताएं नहीं पढ़ूंगा, आप लोगों के आनंद के लिए, क्योंकि जब इतनी देर तक आप लोग बैठे हो तो मेरी भी कुछ जिम्मेदारियां बनती हैं। अरे नजदीक आओ सब, घबरा काहे को रहे हो? कवि सम्मेलन हो गया, अच्छा अब तो इसका त्योहार बनाने जा रहे हैं हम, ऐसा दृश्य ऐसा मंजर बनाने जा रहे हैं कि आपको आनंद आएगा। <clears throat> और इतने जवान थे क्या? ओ, मेरी तो ऑडियंस ही भी बड़ी है। हाँ, मारी करवा चौथ का चांद, मारा जिवड़ा ने मत रांद, छड़के जबर सबर को बांध, डील में घुंघरू बाजे रे, साजन जल्दी आजे रे, हारे बेगो आजे रे। हम्म, यही बनेगा राष्ट्रगीत अब। इसी आनंद के साथ सुनना, क्योंकि मैं आप सब लोग, संजीव साहब बिराजी ना सर, हाँ विनोद जी भाई साहब, हाँ आपको आनंद आ रहा है ना? हाँ हाँ, बहुत अच्छा लगा, आप सब लोग अभी तक सुन रहे हो। देखो ये जो मैं गीत गा रहा हूं ये लोकरंजन का गीत है और यहां हम सब लोग आपस में कई परिवार के लोग बैठे हुए हैं, सगे संबंधी भी बैठे हैं और आदरणीय रमेश जी शाह साहब आप यहाँ विराजमान हैं, तो इसका मतलब है कि आपके सगे संबंधी भी आए ही होंगे। समधी जी आए हैं? अरे विनोद जी साहब आपके समधी जी, वाह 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 वाह। देखो साहब ये कितनी अच्छी बात हुई है, समधी जी को हमारे यहाँ ब्याही जी भी कहते हैं और ब्याण जी भी कहते हैं। समधी जी की उनका, हाँ तो ब्याण जी भी यहाँ मौजूद है। ब्याण जी साहब हैं यहाँ पे? लक्ष्मी जी, हाँ मैं उनको भी प्रणाम करता हूँ। देखो हमारे यहाँ लोकरंजन के दो बड़े पात्र होते हैं, एक ब्याई जी, दूसरे ब्याण जी।
और लोकरंजन में जो मैं ऐसे गीत इसलिए गाता हूं सर, शादी विवाह जैसे सुमांगलिक अवसरों पर हमारी माताएं बहनें जो गीत गाती है, कोई बता सकता है वो गीत किन गीतकारों ने लिखे? वो गीतकार मर गए, पर उन गीतों के कंधों पर सवार होकर हमारी संस्कृति हजारों सालों से यात्रा करते हुए हम तक पहुंच गई। तब मैं ऐसे लोकरंजन के गीत गाता हूं। तेरा वैभव अमर रहे मां, हम दिन चार रहे न रहे, हम नहीं रहे पर 200-500 साल बाद भी ये गीत गाए तो लोगों को आनंद आना चाहिए। तो बेई जी और जो ब्याण जी हैं, हमारे यहाँ शादी विवाह के मौके पर जब बारात आती है, जीमने बैठती है तो ब्याणियां सगियां गालियां गाती हैं। है? दुनिया का ऐसा अकेला मुल्क है जहां गालियां देने से प्रेम बढ़ता है। दुनिया के दूसरे मुल्क में यह कल्चर नहीं मिलेगा आपको। और क्या गालियां देती है बारात जब बैठती है तो, अब तो उठो रे भूखा नार लाओ काई जीम्या जाशो रे, कोठ्यार को राम रुखाड़ो। कभी कभी तो ये ब्याणियां सगियां आपस में भी गालियां देती है। हाय मिसरी वाई मिसरी, सबसे पहली तू ही पसरी। क्या लोकरंजन उन्माद है हमारे यहाँ का, क्या कवि सम्मेलन हो रहा है, अद्भुत, मुझे भी बहुत आनंद आ रहा है। तो मैं आपको एक देखो, कई सारे वैज्ञानिक आविष्कार हुए, उसकी वजह से लोक संस्कृति में क्या परिवर्तन आते हैं। तो मैंने, मेरी दृष्टि दौड़ी तो मैंने कहा यार ये जो हमारे लोक संबंध है इनमें क्या परिवर्तन आया। कंप्यूटर आ गए, मोबाइल आ गए, वो सब। अब आजकल प्रेम प्यार मोहब्बत में दिल टूट जाता तो दर्द नहीं होता है। असली दर्द तो तब होता है संजीव सर जब आप मोबाइल को चार्जिंग पे लगा के जाओ और दो घंटे बाद आके देखो कि बटन दबाना तो भूल ही गए थे। आता है आनंद? हाँ, तब आनंद की बातें सुनाता हूं, ऐसे ही उन्माद के साथ सुनना। Sir thank you, thank you. कि मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल। हाँ, buddhi prakash dadhich को अनुशासनहीन होकर सुनने का रिवाज है। हाँ, कि मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याही जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल। बुढ़ापा में ब्याही जी के नखरा तो देख, दाढ़ी बनाए कर कियो कॉल बैक। फ्रेशनेस के साथ हमारे लोक संबंधों में कितना ध्यान रखा जाता है। दाढ़ी बना करके कॉल बैक करते हैं भाई जी, बोला अचानक वीडियो कॉल हो जाए तो। बुढ़ापा में ब्याही जी के नखरा तो देख, दाढ़ी बनाए कर कियो कॉल बैक, और बार बार ऊपर का बटना न खोल, बार बार ऊपर का बटना न खोल, देवानंद के स्टाइल में डील खाव झोल, मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याही जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल मोबाइल से। अब सीन देखना आप, ब्याण जी से बोले करके कमरे को लोक, कुछ चीजें कॉन्फिडेंशियल होती है जो छोरे चाह, इसको बंद कर दे भैया रे, हाँ इसको हटाई ले इसको, हाँ। ब्यान जी से बोले करके कमरे को लोक। कुछ चीजें कॉन्फिडेंशियल होती है जो छोरे छापरों के सामने करने की नहीं होती है। ये बुजुर्ग लोग ये हमें कुछ सिखाना थोड़ी चाहते थे, हैं? अच्छा जवान। <laughs> देखा, आदमी की फितरत बदलती नहीं है। मैं इसी मस्ती को निमंत्रण दे रहा हूं।
नहीं चाहिए, बदलनी भी नहीं चाहिए।
<laughs> बदलनी भी नहीं चाहिए। पवन भाभी साहब भी पधारे, आपका भी स्वागत है। अरे आपके आ जाने से इस कवि सम्मेलन का जो इस वक्त का जो सौंदर्य और बढ़ गया। अरे वाह बेजी साहब, आपकी भी मौजूदगी मंच पर हो जाए तो ये तो गीत ही आपको हमारे लोकरंजन के संबंधों को समर्पित है। देखो मेरे इस गीत को ऐसा दृश्य आज से पहले कभी नहीं मिला। मैं लगभग, मैं सच कह रहा हूं, कोई उन्नीस सौ नवासी में मंच पर आया और तीस साल से मैं मंचों पर हूं, पर मेरे गीत के पात्र मंच पर कभी नहीं थे। आज पहली बार मेरे गीत के पात्र मंच पर देख रहा हूं। आनंद की अनुभूति के साथ लेना आप। हाँ
पात्र लोग भी आ गए।
हाँ आ जाओ आ जाओ। ये पद्मिनी कह रही थी कि मेरी त्वचा से उम्र का पता नहीं चलता है, बात भी सही है। मैं सच कह रहा हूं, जब मैं लड़की देखने गया था, हाँ, तो मुझे देखते ही लड़की की मां बेहोश हो गई। पानी के छींटे वीटे दिए, होश में लाए तो होश में आते ही बोली, यही लड़का बीस साल पहले मुझे भी देखने आया था। इस आनंद का मजा लेना आप। ब्याण जी से बोले करके देखो क्या है मेरे को, आइए सर, संजीव सर पधारिए, आप भी बेही साहब पधारिए।
संजीव जी हमारे समधी जी के समधी हैं।
अरे वाह क्या बात है, आज तो मेरी इस प्रस्तुति का तो भैया ये बढ़िया से रिकॉर्ड करना, ये पूरे वर्ल्ड में फेमस होगा ये गीत अब। हाँ, और यूट्यूब पर kavi buddhi prakash dadhich के नाम से आपको देखने को मिलेगा और इसको एंजॉय करना आप। मैं बताना चाहता हूं संबंधों की झांकी क्या होती है जिसकी वजह से संस्कृतियां यात्रा करती है। केवल हिंदुस्तान ही ऐसा मुल्क है जहां पर संबंधों को कई कई जन्मों तक निभाया जाता है और संबंधी जब सामने मौजूद हो उस वक्त उस, उस, उस क्षण की खुशबू क्या हो सकती है, आज ये महसूस कर सकते हैं। अभी हम नहीं कर पाएंगे इस चीज को। और फिर मेरे गीत की खुशबू बढ़ा दी इन्होंने आकर के। हाँ। ब्याण जी से बोले करके कमरे को लोक, मिस कॉल मारबा को पाड़ो कई शोक, और कहना हो जो सांची सांची कह दे मुंडो खोल, कहना हो जो सांची सांची कह दे मुंडो खोल, मैं अजय देवगन तुम्हारी काजोल, मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याही जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल मोबाइल से। तो बात ने संभालवा को करके जतन, ब्याण बोली गलती से दब गयो बटन।
लोकरंजन है हमारे यहाँ का। देखो, मैं ये नहीं जानता कि कविता में ज्ञान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। मैं जानता हूं कविता में आनंद जरूर होना चाहिए। हमारे कविताओं के ऋषियों ने कहा है कि वाक्यम रसात्मकम काव्यम, जिस वाक्य में रस भरा हुआ हो उसे ही कविता मान लेना चाहिए। ब्याह अब सुनो, बात ने संभालवा को करके जतन, ब्याण बोली गलती से दब गयो बटन, माफ करो ब्याई जी बनाओ नमकोल, माफ करो ब्याई जी बनाओ नमकोल, थाकी घंटी बाजबा में माँ को कई रोल, मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याई जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल मोबाइल से। बहुत बहुत धन्यवाद। गीत खत्म हो गए, ताली बजाइए। और मैं आदरणीय रमेश जी साहब से प्रार्थना,
आपके इस सिर्फ एक आपके घर के पूत कुंवारे डोल रहे हैं और आप छोड़ दोगे?
थोड़ा सा सुना दे बस। एक गीत के दो बंद सुना देता हूं आपको, वो मैंने स्टार्ट करके छोड़ दिया था, वो सुना देता हूं आपको। देखो, नायक परदेश गया हुआ है और नायिका को विरह हो रहा है। विरह यानी वेदना, वेदना यानी कष्ट। और जब हाँ, पर buddhi prakash dadhich जब कष्ट को गाता है तो लोगों के चेहरे पर हंसी आती है। प्रस्तुत के इस दौर में मेरा यही योगदान माना जाएगा कवि सम्मेलन के मंचों पर, इसका मजा लेना आप। हर मारी करवा, और करवा चौथ पर मुझे ध्यान आया, मैंने पत्नी से पूछा भाई तू करवा चौथ का व्रत क्यों करती है? बोले इसलिए करती है ताकि आप दीर्घायु हो, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे। हालांकि गाय के भूखे मरने से सांड के स्वास्थ्य का क्या संबंध होता होगा, पर कुछ होता ही होगा। तो लोग रंजन का मजा लेना। मैंने एक और भाभी जी से पूछा, भाभी जी आप करवा चौथ का व्रत क्यों करती हैं? बोले इसलिए करती हैं ताकि अगले जन्म में भी यही पति मिले। मैंने कहा पुरुष तो ऐसा नहीं सोचते, उनको तो इसी जन्म में ढंग का एक्सचेंज ऑफर मिल जाए, अभी फाइल निपटा दे। अब इस लोक आनंद का मजा लेना, ये लोक रंजन है, ज्ञान नहीं देता मैं कविताओं में, आनंद देता हूं, मजे के साथ सुनना। मारी करवा चौथ का चांद मारा जिवड़ा ने मत राम।